Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे cetirizine tablet के बारे में। इस video में जानेंगे कि इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी कंपोजिशन क्या है, ये किस ग्रुप की मेडिसिन है और इसकी यूज कहाँ कर सकते हैं, किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, इसके डोज, साइड इफेक्ट्स और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको cetirizine tablet की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, यह मेडिसिन एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप की मेडिसिन है और यह जो है सारा भाई केमिकल्स फार्मा द्वारा तैयार की गई मेडिसिन है। और इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो अठारह रुपया उनसठ पैसा है। अठारह रुपया में आपको टेन टेबलेट मिल जाएगा। इसके एक स्ट्रिप में टेन टेबलेट आता है, आप देख सकते हैं। और इसकी कंपोजिशन की बात करें तो जैसे कि इसके नाम है cetirizine ही है और इसकी कंपोजिशन भी cetirizine ही है। इसके अंदर cetirizine Hydrochloride जो है टेन एम जी है। और इसके यूज की बात करें तो जैसे कि ये एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप की मेडिसिन है तो कीड़ों के कीड़ों के काटने में, यानी अगर छोटे मोटे कीड़े काट लेते हैं, छोटे कीड़े मकोड़े काट लेते हैं तो उस स्थिति में इस टेबलेट का यूज किया जाता है। आंखें लाल पड़ गई हो या आंखों से पानी बह रहा हो, आंखों में खुजली हो रहा हो या एलर्जी के कारण एलर्जी हो गया हो, किसी भी चीज़ से एलर्जी हो गया हो, खाने से एलर्जी हो या मेडिसिन से एलर्जी हो, तो उस एलर्जी को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज किया जाता है। या एलर्जी के कारण नाकों की दीवारों में सूजन हो गया हो, नाकों से पानी आ रहा हो, आंखों से पानी आ रहा हो, शरीर पे चकते हो गए हो, स्किन रेसेज हो गया हो, स्किन में इचिंग हो रहा हो, यानी शरीर में खुजली हो रहा हो, बॉडी पे खुजली हो रहा हो, या एलर्जी के कारण आंखों में सूजन हो गया हो, खांसी में, जुकाम में या त्वचा पे सूजन आ गया हो, किसी भी प्रकार की स्किन एलर्जी या किसी भी प्रकार की एलर्जी में इस टेबलेट का यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था इसका यूज। अब बात करेंगे इसके डोज। इसके डोज की बात करें तो एडल्ट में एक एक टेबलेट दिन में दो बार दिया जा सकता है, ज्यादा जरूरत पड़ने पर तीन बार भी दिया जा सकता है। और बच्चों की बात करें तो छह से बारह साल के बच्चों में एक टेबलेट दिन में एक टाइम दे सकते हैं या दो सुबह शाम भी दिया जा, ज्यादा जरूरत पड़ने पर सुबह शाम भी दिया जा सकता है। और छह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सिरप आता है cetirizine का, उनमें सिरप का ही यूज करा है। तो फ्रेंड्स, ये था इसके डोज। अब बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो Nausea होना, वोमिटिंग होना, सुस्ती आना, सिर में दर्द, मुंह सूखना, प्यास ज्यादा लगना या पसीना ज्यादा होना, ये इसके साइड इफेक्ट्स है। हो सकता है मैंने जो साइड इफेक्ट्स बताए इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिले तो आप इस टेबलेट को यूज करना बंद करें और अपने डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो इस टेबलेट का यूज प्रेगनेंसी में न करें और ना ही ब्रेस्ट फीडिंग में। और इस टेबलेट का यूज आप दो साल से कम उम्र के बच्चों में कभी भी न करें और जिन व्यक्तियों को किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो उनमें भी इस टेबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। साठ साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों में इस टेबलेट को दे सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस टेबलेट को लेने के बाद अल्कोहल का सेवन नहीं करें या कोई व्यक्ति अल्कोहल का सेवन किया है उस स्थिति में भी इस टेबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था cetirizine tablet की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। मैं ऐसा ही video हमेशा लाता हूँ।